Karachi Bakery के जो Biscuits होते हैं और कुकीज़ होती हैं वो वर्ल्ड फेमस हैं अपने ट्रेडिशनल टेस्ट और क्वालिटी के लिए। और वर्ल्ड फेमस कुछ और भी चीज़ें इंडिया की, जैसे कि इंडिया के हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स। ऐसे ही एक मॉन्यूमेंट पे आज हम आप पहुंचे हैं जहां पर सिर्फ इंडिया के ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लोग हैं, तो उनको टेस्ट कराते हैं Karachi Bakery के कुछ यम वाले Biscuits और पूछते हैं कि भाई क्यों ये इतने फेमस हैं।
बाकी Biscuits अलग ही है।
जी, बहुत अच्छी क्वालिटी का बना हुआ है और बहुत अच्छा टेस्ट है इसका।
बहुत ही क्रंची है, टेस्टी है और पहली बार ऐसा biscuit खा रहे हैं। सुना तो काफ़ी था कराची biscuit के बारे में, लेकिन खा पहली बार रहे हैं।
Very awesome.
सारे Biscuits जो हम खाते हैं उनसे कुछ अलग हैं।
हम पहुंच चुके हैं दिल्ली के सबसे फेमस पब्लिक प्लेस यानी कि कनॉट प्लेस में, जहां पर मैं ट्राई कराने वाली हूं लोगों को। And these beautiful girls are there with me. Have a bite. These are Karachi Bakery's chai biscuit.
They are good, very soft. Yes, I like that.
Amazing, delicious.
Very tasty.
आइए इनको भी थोड़ा सा टेस्ट कराते हैं।
सच में it's really tasty, very tasty.
अगर आप भी मेरी तरह चाय biscuit के इस कद्र फैन हैं कि सुबह भी आपको यही कॉम्बिनेशन चाहिए, शाम को भी आपको यही कॉम्बिनेशन चाहिए, तो I think Karachi Bakery के ये जो चाय Biscuits हैं या ये जो Osmania Biscuits हैं, मतलब चाय का जो स्वाद है वो दो गुना बढ़ जाता है इन biscuit के साथ।
शॉपिंग कीजिए Karachi Bakery की एक पैकेट चाय biscuit, एक पैकेट उस्मानिया biscuit और दो पैकेट Fruit Biscuits की सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में। साथ में है इक्यावन रुपए के delivery charges.
Ezmall dot com पर आपके लिए है the very famous Karachi Bakery से pack of four Karachi biscuits, जिसमें दो पैकेट यहाँ पर फ्रूट biscuit के हैं जो बहुत ही फेमस हैं।
हम्म
उसके अलावा एक पैकेट यहाँ पर चाय biscuit का है और एक पैकेट यहाँ पर उस्मानिया biscuit का है। और ये जो चारों पैकेट हैं चार सौ चार सौ ग्राम की पैकेजिंग में है। That means in total आपके लिए sixteen hundred grams of biscuit है।
बिल्कुल। अच्छा, एक बात है, जैसे इंडिया में क्रिकेट एक इमोशन है, वैसे मुझे लगता है चाय भी एक इमोशन की तरह है। लोग चाय का नाम सुनते ही खुश हो जाते हैं, लेकिन चाय अकेली पिए जाए तो मुझे लगता है मज़ा कुछ अधूरा रहता है। इसलिए हमेशा चाय के साथ biscuit पसंद किए जाते हैं। और अगर वो biscuit Karachi Bakery वाले चाय biscuit हो या उस्मानिया biscuit हो तो मुझे लगता है बिल्कुल तीनों में से कोई भी हो, मुझे लगता है स्वाद उनका और बढ़ जाता है।
या फिर फ्रूट biscuit हो, हम्म पहले प्यार की तरह ना जितनी बार मैं फ्रूट biscuit खाती हूँ ना Karachi Bakery का, वो जैसे पहले प्यार का स्वाद आता है ना, like that first time experience.
Hmm
Mm, mm.
बिल्कुल वैसा ही टेस्टी सा, स्वीट सा।
<laughs> mm.
Karachi Bakery के Biscuits की I think खास बात ही यही है कि वो थोड़े से स्वीट होते हैं, थोड़े से टैंगी होते हैं, बिल्कुल हमारे खट्टे मीठे रिलेशनशिप्स की तरह।
और बहुत क्रंची होते हैं। एवरी टाइम जब भी मैं फ्रूट biscuit खाती हूँ ना, मुझे वो पहली बार वाला स्वाद याद आ जाता है।
हम्म
My sister had gone to Hyderabad, वहां पर उसकी you know campus placement हुआ था और तब वो वहां से हमारे लिए पहली बार लेकर आई थी कराची biscuit.
गेस what, मेरी सिस्टर भी एक्चुअली हैदराबाद में चार पाँच साल तक रही थी और जब हम वहाँ उससे फर्स्ट टाइम मिलने गए थे तो उसने यही कहा था, मम्मी यहाँ से कुछ लेके जाना ना जाना, Karachi Bakery के Biscuits ज़रूर लेके जाना। और जैसे होता है ना, मैं जब भी लखनऊ जाती हूँ तो लोग मुझसे कहते हैं टुंडे कबाब ज़रूर लेके आना। I am sure आप जाते हो कि जयपुर तो कोई ना कोई कुछ।
<laughs> बस तो जयपुर के लिए तो लिस्ट ही तुम जानती हो एंडलेस होती है।
बिल्कुल। और जब भी कोई हैदराबाद जाता है या वहाँ को बिलोंग करता है, हम उससे यही कहते हैं Karachi Bakery के biscuit के बिना बिल्कुल मत आना।
<laughs> अच्छा पता है आस्था, मैं उन लोगों में से हूँ जो ऑनेस्टली मैं biscuit खाना बिल्कुल पसंद नहीं करती हूँ।
हम्म
बहुत रेयर ऐसा होता है कि मैं किसी तरह की कुकी पसंद करती हूँ, but this fruit biscuit it's honestly my weakness, honestly it's my weakness. और जयपुर में काफ़ी लंबे वक्त तक ये अवेलेबल नहीं थे, लेकिन अब जयपुर में तो काफ़ी हद तक अवेलेबल हैं, बट I am sure ऐसे बहुत सारे शहर हैं इंडिया के जहां पर ईजीली Karachi Bakery के ये Biscuits अवेलेबल नहीं हैं।
हम्म
इसलिए हमने सोचा सी सो इसलिए हमने सोचा कि ezmall डॉट कॉम पर घर बैठे बैठे आप the famous Karachi bakery के ये biscuit, इनकी इजी शॉपिंग करें।
एब्सोल्युटली, लखनऊ में भी नहीं है इनफैक्ट अभी तक।
तो ezmall डॉट कॉम पर फेमस Karachi Bakery के ये biscuit जिसमें तीन फ्लेवर हैं। पहले ये फ्रूट biscuit हैं जिसके चार सौ चार सौ ग्राम के दो पैकेट हैं, दूसरा चाय biscuit है चार सौ ग्राम का पैकेट और तीसरा उस्मानिया biscuit है वंस अगेन चार सौ ग्राम का पैकेट, यानी कि इन टोटल चार पैकेट सोलह सौ ग्राम, और इनका ईजी प्राइस है
सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में, साथ में है इक्यावन रुपए के delivery charges।
hundred percent vegetarian. इनकी शेल्फ लाइफ है अट्ठारह महीने की और आपके घर ये लेटेस्ट पैकेजिंग में आएंगे।
अच्छा, हम कह तो रहे हैं कि हैदराबाद की जो Karachi Bakery के Biscuits हैं वो बहुत फेमस है, ये बेकरी बहुत फेमस है, बट ऐसा क्यों है? क्योंकि नाइनटीन फिफ्टी थ्री में इस बेकरी की शुरुआत हुई थी, पहली जो शॉप खुली थी, और तब से लेके आज तक इसके टेस्ट में कोई शिकायत नहीं है। इसके रिव्यूज़ आप किसी से भी सुन लीजिए, हर कोई इसकी तारीफ ही करता है। इनफैक्ट जो उस्मानिया biscuit है इसके बारे में मैंने पढ़ा था और जब मैं हैदराबाद गई थी वहाँ भी मैंने लोगों से सुना था कि जो उस्मानिया Biscuits हैं ये एक्चुअली पता है किसकी डिमांड पे सबसे पहले बनाए गए थे?
ना।
जो हैदराबाद के लास्ट निज़ाम थे उन्होंने डिमांड की थी कि मुझे कुछ ऐसा चाहिए जो टेस्ट में थोड़ा सा स्वीट हो और थोड़ा सा टैंगी हो, और उनके लिए पहली बार उस्मानिया Biscuits बनाए गए थे और तब से इसको इतना पसंद किया जा रहा है कि अब ये हर घर में मिलते हैं।
वाह भाई, नवाब साहब ने यहाँ पर डिमांड किया। थैंकफुली हमको ऐसा एक ऐसा biscuit मिला जो साथ में थोड़ा सा स्वीट भी है, थोड़ा सा टैंगी भी है। एंड आस्था ने बहुत ही करेक्टली बोला है कि हम जो हिंदुस्तानी होते हैं ना, हमारा स्वाद स्वीट भी होना चाहिए, थोड़ा सा टैंगी भी होना चाहिए। I am sure, मुझे ऐसा लगता है आस्था कि जो हैदराबाद की उस्मानिया यूनिवर्सिटी है उसके आजू बाजू तो स्टूडेंट्स का ये फेवरेट पास टाइम होगा, एक प्याली चाय एक प्याली चाय और साथ में उस्मानिया biscuit हो जाए।
हम्म बिल्कुल, कैफेज में देखने को मिलता है, राइट।
ओह, ये तो राइम हो गया।
बिल्कुल।
<laughs> अच्छा पता है, आ, बहुत सारे लोगों को ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि जनरली बेकरी के biscuit जो हैं वो एग से बनते हैं, उसमें एग ज़रूर डलता ही डलता है।
हम्म या
अब एग क्या काम करता है, एग क्रंचीनेस लेकर आता है। लेकिन for all you vegetarians the good news is कि ये जो biscuit हैं ये हंड्रेड परसेंट एगलेस हैं।
यस।
तो फिर ये इनका क्रंच कैसे आता है?
हम्म
इसमें क्रंच का काम करता है मिल्क और साथ में थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर यूज करते हैं, जिस वजह से ये क्रंची रहते हैं। And the best part is twenty percent इसमें मिल्क का कंटेंट होता है।
वाओ, यानी ये है राज इसके बढ़िया से टेस्ट का। अच्छा, उस्मानिया biscuit जितने टेस्टी हैं उतने ही टेस्टी Fruit Biscuits हैं। और फ्रूट एक तो वैसे ही हम सबको इतना पसंद होता है, <clears throat> plus अच्छा मैंने अपने घर में ये ज़रूर सुना है मम्मी को बचपन से कि कोई भी स्पेशल मेहमान आने होते हैं ना, मम्मी यही कहती पापा से बेकरी वाले Biscuits लेके आना, नॉर्मल जो कोकोनट या स्ट्रॉबेरी फ्लेवर के Biscuits होते हैं वो हम पसंद नहीं करते उस टाइम पे। सो ये जो स्पेशली पैक होता है फ्रूट biscuit का Karachi Bakery का, इसको बहुत ज़्यादा गिफ्टिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है और जैसे मैंने कहा खास मेहमान जब आ रहे हैं उसके लिए इन्हें बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। In fact not only in Hyderabad, जो लोग हैदराबाद से लेके जाते हैं वो अपने घर में इसको ज़रूर इस तरह से यूज़ करते हैं। एंड इसके जो कंटेंट्स हैं, जिससे इंग्रेडिएंट्स जिनसे ये बनाया गया है, you know वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। इसमें वीट फ्लावर का यूज़ होता है, इसमें कैश्यू का यूज़ होता है और इसमें जो टूटी फ्रूटी का फ्लेवर है, इनफैक्ट दिखती भी है यहाँ Biscuits पे, वो एक्चुअली होती है पपाया प्रिजर्व की वजह से। और इसके अलावा इसमें वनीला का भी फ्लेवर होता है। I think इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, इसी की वजह से इसका फ्लेवर इतना कमाल का है।
और एक बात और आस्था, जैसे तुमने बताया ना कि तुम्हारी मम्मी तुम्हारे पापा को बोलती हैं कि खास मेहमान आने वाले हैं इसलिए बेकरी वाले biscuit लेकर आना।
हम्म
And most of the females including my mummy and sometimes me also, हम अपने घर के मेल्स पे डिपेंडेंट होते हैं, जब भी घर पे खास मेहमान आ रहे होते हैं उनके लिए जो नाश्ता लेकर आना है। वाई? जब आप घर बैठे बैठे Karachi Bakery, the famous Karachi Bakery since nineteen fifty three, उनकी शॉपिंग कर सकते हैं और जब मन चाहे जो मेहमान आ रहे हैं या अपने खुद के लिए भी चाय के साथ ये स्पेशल biscuit टेस्ट कर सकते हैं। एक बात और आस्था, बहुत सारे शहर हैं इंडिया के जहां पर इजीली Karachi Bakery के ये Biscuits अवेलेबल नहीं हैं, इसलिए हमने सोचा सी सो इसलिए हमने सोचा कि ezmall डॉट कॉम पर घर बैठे बैठे आप the famous Karachi bakery के ये biscuit, इनकी इजी शॉपिंग करें।
एब्सोल्युटली, लखनऊ में भी नहीं है इनफैक्ट अभी तक।
तो ezmall डॉट कॉम पर फेमस Karachi Bakery के ये biscuit जिसमें तीन फ्लेवर हैं। पहले ये फ्रूट biscuit हैं जिसके चार सौ चार सौ ग्राम के दो पैकेट हैं, दूसरा चाय biscuit है चार सौ ग्राम का पैकेट और तीसरा उस्मानिया biscuit है वंस अगेन चार सौ ग्राम का पैकेट, यानी कि इन टोटल चार पैकेट सोलह सौ ग्राम और इनका इजी प्राइस है
सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में, साथ में है इक्यावन रुपए के delivery charges.
Hundred percent vegetarian. इनकी शेल्फ लाइफ है अट्ठारह महीने की और आपके घर ये लेटेस्ट पैकेजिंग में आएंगे। और यहाँ पर ये जो तीन फ्लेवर के biscuit हैं, Karachi bakery tutti frutti biscuit जिसके अंदर चेरी जैसा टेस्ट होता है जो एक्चुअली पपाया होता है। इसमें जो दूसरा फ्लेवर है वो है चाय biscuit, हल्का सा नमकीन होता है क्योंकि चाय के साथ पसंद किया जाता है। और ये तीसरा biscuit है जो कि फेमस उस्मानिया biscuit है, टैंगी और स्वीट इसका टेस्ट होता है। और ये तीन फ्लेवर्स के साथ आस्था यहाँ पर दो पैकेट हैं चार सौ चार सौ ग्राम के फ्रूट biscuit के, एक पैकेट है चाय biscuit का चार सौ ग्राम का, एक पैकेट है उस्मानिया biscuit का वंस अगेन चार सौ ग्राम का। और मैथ्स आस्था की बहुत अच्छी है, कितना हुआ टोटल?
सोलह सौ ग्राम। <laughs>
<laughs> बता दो अपनी मम्मी को कि अब पापा को बोलने की जरूरत नहीं है, मम्मी घर बैठे बैठे फेवरेट बेकरी के biscuit ऑर्डर कर लीजिए।
और उसके लिए हैदराबाद जाने की भी ज़रूरत नहीं है।
ezmall डॉट कॉम पर फेमस Karachi Bakery के ये biscuit जिसमें तीन फ्लेवर हैं। पहले ये फ्रूट biscuit हैं जिसके चार सौ चार सौ ग्राम के दो पैकेट हैं, दूसरा चाय biscuit है चार सौ ग्राम का पैकेट और तीसरा उस्मानिया biscuit है वंस अगेन चार सौ ग्राम का पैकेट, यानी कि इन टोटल चार पैकेट सोलह सौ ग्राम और इनका इजी प्राइस है
सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में, साथ में है इक्यावन रुपए के delivery charges.
Hundred percent vegetarian. इनकी शेल्फ लाइफ है अट्ठारह महीने की और आपके घर ये लेटेस्ट पैकेजिंग में आएंगे।
Ezmall dot com पर आपके लिए है the very famous Karachi bakery से pack of four Karachi biscuits, जिसमें दो पैकेट यहाँ पर फ्रूट biscuit के हैं जो बहुत ही फेमस हैं।
हम्म
उसके अलावा एक पैकेट यहाँ पर चाय biscuit का है और एक पैकेट यहाँ पर उस्मानिया biscuit का है। और ये जो चारों पैकेट हैं चार सौ चार सौ ग्राम की पैकेजिंग में है। That means in total आपके लिए sixteen hundred grams of biscuit है।
बिल्कुल। अच्छा, एक बात है, जैसे इंडिया में क्रिकेट एक इमोशन है, वैसे मुझे लगता है चाय भी एक इमोशन की तरह है। लोग चाय का नाम सुनते ही खुश हो जाते हैं, लेकिन चाय अकेली पिए जाए तो मुझे लगता है मज़ा कुछ अधूरा रहता है। इसलिए हमेशा चाय के साथ biscuit पसंद किए जाते हैं। और अगर वो biscuit Karachi Bakery वाले चाय biscuit हो या उस्मानिया biscuit हो तो मुझे लगता है बिल्कुल तीनों में से कोई भी हो, मुझे लगता है स्वाद उनका और बढ़ जाता है।
या फिर फ्रूट biscuit हो। हम्म पहले प्यार की तरह ना जितनी बार मैं फ्रूट biscuit खाती हूँ ना Karachi Bakery का, वो जैसे पहले प्यार का स्वाद आता है ना, like that first time experience.
हम्म बिल्कुल वैसा ही। Karachi Bakery के Biscuits की I think खास बात ही यही है कि वो थोड़े से स्वीट होते हैं, थोड़े से टैंगी होते हैं, बिल्कुल हमारे खट्टे मीठे रिलेशनशिप्स की तरह।
और बहुत सारे शहर हैं इंडिया के जहां पर इजीली Karachi Bakery के ये Biscuits अवेलेबल नहीं हैं, इसलिए हमने सोचा सी सो इसलिए हमने सोचा कि ezmall डॉट कॉम पर घर बैठे बैठे आप the famous Karachi bakery के ये biscuit, इनकी इजी शॉपिंग करें।
एब्सोल्युटली, लखनऊ में भी नहीं है इनफैक्ट अभी तक।
तो ezmall डॉट कॉम पर फेमस Karachi Bakery के ये biscuit जिसमें तीन फ्लेवर हैं। पहले ये फ्रूट biscuit हैं जिसके चार सौ चार सौ ग्राम के दो पैकेट हैं, दूसरा चाय biscuit है चार सौ ग्राम का पैकेट और तीसरा उस्मानिया biscuit है वंस अगेन चार सौ ग्राम का पैकेट, यानी कि इन टोटल चार पैकेट सोलह सौ ग्राम और इनका इजी प्राइस है
सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में, साथ में है इक्यावन रुपए के delivery charges।
hundred percent vegetarian. इनकी शेल्फ लाइफ है अट्ठारह महीने की और आपके घर ये लेटेस्ट पैकेजिंग में आएंगे।